केम सरकार ने हज यात्रा को लेकर बड़ा फैसला किया है हज के लिए सरकार की ओर से VIP कोटा खत्म होने जा रहा है पहले हज यात्रा को लेकर कुछ आरक्षे सीटे दी जाती थी जिनने की अब खत्प कर दिया जायेगा इस कदम के बाद हज जाने वाले सभी लोग आम यात्रियों की तरह ही यात्रा कर सकेंगे किसी भी यात्री को कोई खास VIP कल्चर नहीं मिलेगा पहले राश्पती, उप्राश्पती, प्रधान मंत्री, अल्प संकें मामलो के मंत्री और हज समेती द्वारा आवंटी सीटों से करीब 500 लोग हज पर जा सकते थे राश्पती कोटे से 100, उपाध्यक्ष कोटे से 75, पीम कोटे से 75, अब संक्या कार्य मंत्री कोटे से 50, हज कमेटी ओफ इंडिया को 200 सीटे मिलती थी लेकिन नई हज नीती के मसौधे में अब इसे खद्म किया जा रहा है अब सभी हज यात्री हज कमेटी और नीजी टूर ऑपरेटर के जरिये ही यात्रा कर सकेंगे हाला कि अभी तक इस नई हज नीती को लेकर कोई आपचारिक घोशना नहीं हुई है हाली में सावधी अरब ने तीन साथ हज करने वालो की संक्या पर लगे प्रतिबंद को हटाने का एलान किया था सावधी अरब के इस फैसले के बाद जितनी ताधाद में कोरोने महामारी से पहले जाईरीन हच करते थे अब वो उतनी ही संक्या में हज के लिए चा सकेंगे इसके अलावा सरकार ने आयू सीमा के प्रदिवंद को भी हटाने का एलान किया था बता दे कि कुरोन सा पहले 2019 में लगव 25 लाक लोग हज पर गए थे लेकिन महामारी के कारण उसके बाद के दो सालों में जायरीनों की संक्या में भारी कमी देखने को मिली थी गोंद स्याह जोडों के दर्द का प्राकरति के लाच गोंद मोरिंगा चमक्ती त्वचा और सुन्दर घने बालो का राज झालो का झालो का झालो की संक्राद का प्राकर प।